ओम गण गणपते नमो नमः। भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhakti Gyan Ganga में। भक्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि घर पर आप बहुत ही सरल विधि से गणपति का विसर्जन कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, गणपति का जो विसर्जन है वह शाम के समय किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए, शाम के समय जो आपने चौकी लगाई है वहाँ पर इस तरीके से जो है साफ सफाई कर लेनी है। जो भोग प्रसाद चढ़ाया है वो हम प्रसाद के रूप में सभी में बांट देंगे। और जो दीपक आपने लिया है ये हमें दोबारा यूज नहीं करना है। यदि आपने मिट्टी का लिया है, यदि आपने धातु का लिया है तो उसे धुल करके दोबारा पूजा में रख सकते हैं। तो देखिए, गणेश जी गणेश जी जब भी घर में आते हैं लोग उनका पूजा पूरा धूमधाम के साथ स्वागत करते हैं। लेकिन बप्पा को सिर्फ घर में ही विराजमान करना जरूरी नहीं है, बल्कि उनका विसर्जन करना भी बेहद जरूरी होता है। तो देखिए, हमने धूप दीप की स्थापना कर ली है। जल की सहायता से, पुष्प की सहायता से हम छिट्टा कर लगा देंगे, यानी छींटा लगाना है, पवित्रीकरण करना है, शुद्धिकरण करना है। तो देखिए, गणेश जी को पूजन और विसर्जन करने को लेकर के सात बातें आपको बहुत जरूर से याद रखनी चाहिए। तो गणेश जी का ध्यान करते हुए हम यहाँ पर धूप दीप जला लेंगे। उसके बाद में हम सभी को जो है टीका करेंगे गण अग्नि देवता को। भक्तों, ये डिपेंड करता है कि आपने कितने दिन गणेश जी की स्थापना करी है, डेढ़ दिन की करी है या फिर तीन दिन की, पांच दिन की या फिर दस दिन की। तो यह विसर्जन वाले दिन हमें पूजा करनी है। सुबह को तो पूजा करेंगे ही, शाम के समय भी ऐसी ही पूजा की जाएगी। तो यहाँ पर हम सभी को टीका कर देंगे, अक्षित अर्पित कर देंगे। भगवान गणेश जी को हम यहाँ पर सिंदूर अर्पित कर देंगे और खुद भी इसका आप टीका लगा लेंगे, जरूर से लगाएं। तो देखिए, इस तरह से हम जो सूखा सिंदूर होता है लाल वाला, आप ऑरेंज वाला भी ले सकते हैं, वो हम माता को और इस तरह से गणपति जी को हम यहाँ पर समर्पित करेंगे। तो इसी तरीके से हमें यह पूजन करना होता है, तो आप जरूर से कीजिएगा। भक्तों, जैसे आपने गणेश चतुर्थी के दिन बड़े ही धूमधाम से ढोल नगाड़ों के साथ गणपति जी का स्वागत करते हुए अगले कुछ दिनों तक उनकी सेवा और पूजा अर्चना करी है। अपनी श्रद्धा के अनुसार लोग गणेश जी का पूजा अर्चना करते हैं। तो हमने यहाँ पर पुष्प फूलों की माला पहना दी है और गुड़हल का फूल हो सके तो जरूर से समर्पित करें, क्योंकि गणेश भगवान को गुड़हल का फूल अत्यधिक प्रिय होता है। दूर्वा समर्पित करना है। तो इस तरह से हमें पूजन करना है। और देखिए भक्तों, लेकिन गणपति जी का विसर्जन करने से पहले आपको उससे जुड़े हुए बेहद जरूरी नियमों का पालन जरूर से करना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले यदि आपने घर में गणेश जी विराजमान किए हैं तो आपके लिए ही जानना जरूरी होता है कि गणेश जी की प्रतिमा के साथ हर वक्त कोई ना कोई व्यक्ति जरूर से होना चाहिए और शुद्ध सात्विक भोजन का ही भोग प्रसाद अर्पित करना चाहिए।
तो देखिए भक्तों, हमने यहाँ पर गणेश जी को दूर्वा अर्पित कर दिया है, इत्र समर्पित कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने देखिए एक तो नई मूर्ति गणेश जी की लाए थे, उनका विसर्जन किया जाएगा। जो हमारे घर की मूर्ति है ना, उसका विसर्जन हमें नहीं करना है। जो हमारी जो डेली पूजा हम करते हैं ना, हम मंदिर में हमारी मूर्ति विराजमान रहती है गणपति की, उसको भी हमें दुर्वा समर्पित करना है, भोग लगाना है, जल का भोग लगाना है। तो इसी तरह से हमें मूषक राज का भी पूजन करना है, मिठाई मोदक का भोग लगाएंगे। तो आज के दिन कुछ ना कुछ मीठा आप अपने घर में जरूर से बनाएं, क्योंकि देखिए आज के दिन जो है विदाई हो रही है गणपति की। उसके बाद में ऋतु फल, मेवा, मिठाई जो भी आपके पास हो उसका भोग आपने जरूर से लगाना है। और देखिए पूजन विसर्जन करने से पहले आपने पूरी तरफ जो है साफ सफाई रखनी है, पॉजिटिविटी रखनी है, लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं करना है। जब हम किसी की विदाई करते हैं या किसी शुभ कार्य के लिए जाते हैं, उसे दही चीनी का भोग चटाते हैं, खिलाते हैं दही से, तो आप दही चीनी का भोग आप जरूर से लगाएं गणपति जी को, क्योंकि गणपति जी अब अपनी माता पार्वती के पास हमेशा के लिए चले जाएंगे, मिलने के लिए वापस चले जाएंगे। तो आपने दही चीनी का भोग लगाना है, ऋतु फल का भोग लगाना है। केला आप जरूर से रखिएगा, क्योंकि केला भगवान गणेश जी को अत्यधिक प्रिय है। उसके बाद में हम यहाँ पर धूप दीप दिख से आरती करेंगे। तो देखिए उसके बाद में हाथ जोड़ करके जो है प्रार्थना जरूर से कर लें। तो इस तरह से हमें ओम गण गणपते नमो नमः आरती कर लेंगे या फिर जय गणेश जी की आरती गा सकते हैं। उसके बाद में हम आरती को शीतलीकरण कर देंगे, पवित्रीकरण कर देंगे। तो देखिए हमें इसी तरह से जो है पूजन करना होता है, सुबह के समय भी और शाम के समय भी इसी तरह से पूजन करना होता है। तो देखिए भक्तों, उनकी उसी तरह उनकी विदाई जैसे हमने घर में अपने घर में गणेश जी को विराजमान करते हैं, उसी तरह से विदाई भी करनी है। अब इसलिए बप्पा का विसर्जन नाचते गाते गुलाल उड़ाते हुए पूरे हर्षोल्लास के साथ उनका विसर्जन करना चाहिए। प्रार्थना करना चाहिए, हे गणपति बापा, इतने दिन के लिए हमने आपकी स्थापना करी थी, इन दिनों में यदि हमारे परिवार से या किसी भी प्रकार की कोई गलती हो गई है तो हम उनको क्षमा कीजिएगा और हमारे परिवार पर अपनी कृपा दृष्टि सदैव बनाए रखिएगा। इस तरीके से हमें प्रार्थना करनी है। उसके बाद में देखिए हमें यहाँ पर जो है ना एक कोरा लाल कपड़ा लेना होता है और देखिए उसके अंदर हमें जो है कुछ खाने के लिए रखना होता है। दुर्वा जरूर से रख लीजिएगा, जिसे हम कलेवा बोलते हैं। जैसे हम कभी किसी यात्रा पर जाते हैं तो यात्रा लंबी होती है तो हम कुछ खाने पीने का सामान साथ में लेकर के जाते हैं, वैसे ही गणपति जी को भी हम कलेवा बांध कर देंगे। तो कलावे से आप इस प्रकार से बांध देंगे और देखिए जब विदाई होगी तो उनके साथ में ही ये जो कलेवा है साथ में देना होगा। तो इस तरह से आपने ध्यान रखना है। तो ये हमने पास में ही रख दिया है और जैसे हमें विसर्जन करना है तो इसी तरह से पास में ही रखेंगे।
और अब चलिए हम विसर्जन की तैयारी कर लेते हैं। देखिए मेरे गणपति जी थोड़े छोटे से हैं, तो मैंने यहाँ पर जिसमें हम दूध उबालते हैं वो वाला बर्तन लिया है और ये शुद्ध माने जाते हैं बर्तन। तो इसमें मैंने जल पीने वाला भरकर रखा है, इसमें हम थोड़ा सा गंगा जल डाल देंगे। तो देखिए भक्तों, जब आप गणपति जी का विसर्जन करेंगे ना तो उन्हें चौकी पर बिठा करके सबसे पहले पूरे घर में घुमा दीजिएगा। बस टॉयलेट और बाथरूम को छोड़ करके बाकी सब जगह दर्शन करा दीजिएगा घरों में। उसके बाद हम यहाँ पर जो जल में तैयारी करें, चंदन रोली अक्षर डाल करके जल का पूजन कर लेंगे। और देखिए जब हम किसी का विदाई करते हैं ना तो उन्हें अबीर गुलाल लगाते हैं। उला, जैसे गुलाल आपके पास है तो आप जरूर से गुलाल लगाएं, सिंदूर लगाएं। अगर गुलाल नहीं है तो सिंदूर लगा करके, और ये जो गुलाल है आपने सभी परिवार में लगाना है, तो ये बहुत ही शुभ रहता है। इसी तरह से हमें खुशियों के साथ विदा करना है। तो वो लोग लगा देंगे, नहीं तो सिंदूर आप चढ़ा सकते हैं। खुद भी लगाएं गुलाल परिवार के सभी सदस्य बप्पा की विदाई में। जैसे हम बहुत ही धूमधाम से गणपति बापा को लेकर आते हैं ना अपने घरों में, वैसे ही हमें बड़ी ही धूमधाम से विदा भी करना है। तो देखिए हमने यहाँ पर गणपति बाबा को उठा लिया है। यदि आपके घर में कोई पुरुष है वो भी उठा सकता है, वही विसर्जन करते हैं। यदि आपके घर में कोई नहीं है तो आप भी उठा सकते हैं। और देखिए हमने जल की तैयारी कर ली है। और जो कलेवा है, यदि आप बाहर नदी में विसर्जन करने जा रहे हैं तो कलेवा साथ में ही विसर्जित कर दीजिएगा। मछली आदि खा लेते हैं। यदि घर में कर रहे हैं तो आप इसे साइड में कर दीजिएगा, जब कभी नदी के पास जाएंगे तो वहां विसर्जन कर दीजिएगा। इसके बाद में जो गणपति जी को विसर्जन किया जाता है, तीन डुबकी लगाई जाती है, चौथी डुबकी में उन्हें पानी में ही विसर्जित कर दिया जाता है। तो देखिए मैं करके दिखा रही हूँ, अब मैं यहाँ पर डुबाऊंगी तो आप देखिएगा। और ओम गण गणपते नमो नमः मंत्र का जाप करते हुए विसर्जित करता रहना है। और ऐसे बोलना है, गणपति बप्पा मोरया अगली बरस तू जल्दी आ, गणपति बप्पा मोरया अगले बरस तू जल्दी आ। इस तरह से हमें नारे लगाने हैं और इनका खुशियों के साथ में विदाई करनी होती है। और जब विसर्जन करें ना उससे पहले भी आप थोड़ी सी आरती जरूर से कर लें। तो देखिए हमने यहाँ पर विसर्जन कर दिया है। और जब ये हमारे जो गणेश जी की मूर्ति है ये अपने आप मेल्ट हो जाएगी, हम इसे किसी गमले आदि में डाल देंगे, तुलसी के पौधे में नहीं डालना है। और ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखिएगा, अगर पीओपी की है तो दो चार दिन तक पिघल जाती है, नहीं तो जो आप कोशिश करें कि पीओपी की ना लाएं, इको फ्रेंडली मूर्ति ही लेकर आएं। और उसके बाद विसर्जन करने के बाद में हम अपनी चौकी के पास आ जाते हैं। जो भोग प्रसाद हमने चढ़ाया है वो हम यहाँ से हटा देंगे, सभी को परिवार में बांट देंगे। और अगर आपने अखंड दीपक जलाया है उसे जलते ही रहने देना है, वो अपने आप बुझ जाएगा, तब हमें दीपक को हटाना है, नहीं तो आप ये अपना दीपक अपने आप मंदिर में रख दीजिएगा। और जो ये जल हमने भोग के लिए रखा था, इस जल को आपने सूर्य देव को अर्घ्य दे देना है। और देखिए जितनी भी हमने फूल पत्तियां ली हैं इसे हम यहाँ से हटा देंगे, यानी जल विसर्जन कर देंगे, भूमि विसर्जन कर देंगे। तो इसी तरह से हमें जो है हटानी होती है और फूल पत्तियां जितनी भी है हमें इधर उधर फेंकना बिल्कुल भी नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो इसी तरह से जो है हमें हटाना है। जो आपने जो भी गणपति मंदिर में रखे, मंदिर वाले रखे थे, इन्हें दोबारा से अपने मंदिर में स्थापित कर लीजिएगा, क्योंकि हम इनका डेली ही पूजन करते हैं, तो आप जरूर से करिएगा। और देखिए माफी जरूर से मांग लीजिएगा कि हमसे कोई भूल हो गई हो तो बप्पा माफ करना। और इस तरह से जो हमने वस्त्र रूपी कलावा रख लिया है और जो हमने सुपारी ली थी, इन सुपारियों को जो रिद्धि सिद्धि माता के रूप में आप मंदिर में दोबारा से स्थापित कर सकते हैं। नहीं तो आप इसे जैसे आप कलश वगैरह स्थापना करते हैं तो आप उसके लिए भी यूज कर सकते हैं। अगर आपके मन में संशय है तो आप इनका विसर्जन भी कर सकते हैं, नदी तालाब में भी कर सकते हैं। तो ये घर पर मैंने विसर्जन की बहुत ही सरल विधि बताई, आप जरूर से कीजिएगा। जो ये सूखा सिंदूर है ये पूजा में यूज होता है, तो इसे आप मंदिर में ही रख लीजिएगा। जो आपने गुड़ नारियल का प्रसाद रखा था, इससे कोई भी प्रसाद बना लीजिएगा और प्रसाद परिवार के साथ ग्रहण कीजिएगा, क्योंकि अन्य देवी देवता को इस प्रसाद का भोग नहीं लगाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो ये दक्षिणा हमने रखी थी, इस दक्षिणा को आपने किसी जरूरतमंद को दान में दे देना है। हमने ये घंटी पूजा में डेली के लिए रखी थी बजाने के लिए, तो ये मंदिर में ही वापस रख लेंगे। तो इस तरह से हमें जो है कलश को भी हिला लेना होता है और जो ये नारियल होता है इसे परिवार में बघार करके खा लीजिएगा प्रसाद के रूप में। और कहीं कहीं इस नारियल का विसर्जन भी कर दिया जाता है, लेकिन मैं तो यही कहूंगी कि आप लोग इसे बघार करके घर में ही खा लीजिएगा। और जो ये हमने अक्षत रखे हैं प्लेट में, इसका क्या करना है इसे मैं आगे बताती हूँ कि क्या करना है। और जो कलश में हमने ये अशोका के पत्ते या आम के पत्ते लगाए थे, इसका भी हमें भूमि विसर्जन या जल विसर्जन करना होता है। इन अक्षतों को हम यहाँ पर इकट्ठा कर लेंगे एक पात्र में। यदि आपने जल ज़्यादा चावल रखे हैं तो आप इसे किसी को खाने के लिए दे सकते हैं और इसमें थोड़े से चावल बना करके, ताकि एक परिवार का भोजन बन सके। और यदि कम चढ़ाए हैं तब आप ये पक्षियों को खाने के लिए दे सकते हैं, पक्षी को या गाय को या फिर मछली को खाने के लिए दे सकते हैं। और जो ये कलश में हमने जल भर कर रखा था पूरे दस दिन के लिए या फिर डेढ़ दिन के लिए, पवित्र जल हो जाता है, इसमें सभी शक्तियां विराजमान होती हैं। तो पुष्प की सहायता से पूरे घर में जल का छींटा लगाना होता है और जो जल बच जाता है इस जल को तुलसी का पौधा छोड़ करके अन्य पौधे में डाल दीजिएगा। और इसके अंदर जो सिक्का और सुपारी मिलती है और लौंग इलायची मिलती है उसे आप निकाल लीजिएगा। लौंग इलायची को आप चाय में डाल करके पी सकते हैं। सिक्का और सुपारी को जब फिर से कलश की स्थापना करेंगे आप उसमें यूज कर सकते हैं। और जो मिट्टी का कलश लिया है तो उसका विसर्जन कर दीजिएगा। और जो आपने चौकी पर लाल या पीला वस्त्र बिछाया है इसे धुल करके दोबारा से पूजा में यूज कर लीजिएगा। इसी तरह से हमें गणपति जी का विसर्जन करना होता है, चौकी विसर्जन करना होता है। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करें। कमेंट बॉक्स में जय।